मित्रों, नमस्कार। आज मैं आपको ये हरी सब्ज़ी के बारे में जानकारी दे रहा हूँ। यह प्याज का पौधा है और इसी में अब ये फूल भी आने लग गया है। इसी से बीज तैयार होता है और ये पत्तियाँ हरी हरी ये सब्ज़ी बनाने के काम आ जाती हैं, ये तमाम। और ये इसमें फूल आने लग गया है, इसी में फिर बाद में दाने लग जाएँगे। यह प्याज का पौधा है। प्याज एक प्रसिद्ध कंद है। इसका कंद तथा पत्तियाँ दोनों रसोई के काम आता है। इसे सामान्य गरीब और रईस दोनों बड़े चाव से खाते हैं। यह आँखों की रोशनी तथा त्वचा की चमक बढ़ाने के साथ साथ पाचन तंत्र को मज़बूत रखता है। हरी पत्तियों के सेवन से रक्तचाप सामान्य बना रहता है। इसमें कैल्शियम, आयरन भरपूर होता है और ठंड से होने वाले जुकाम, अस्थमा, गठिया तथा कोलेस्ट्रॉल में भी यह बहुत लाभदायक होता है। इसमें बाष्पशील तेल भी पाया जाता है। इसका तीखापन तथा आँखों से आँसू आने का कारण यह तेल ही होता है। प्याज हर रसोई में रखने, रहने वाला मसाला तथा सब्ज़ी भी है। इसका कंद तेज बलवर्धक, क्षुधावर्धक, कामोत्तेजक, उष्णवीर्य तथा शरीर दर्द, कान दर्द, फोड़े फुंसी, खाज खुजली और महिलाओं के लिए रक्तवर्धक होता है। सिर में जुए तथा खुश्की में भी लाभदायक है। इसमें फाइबर काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। प्याज नक्सीर तथा गर्मियों में लू लगने में भी बहुत लाभदायक होता है। कच्ची प्याज का रस तमाम प्रकार के रोगों में औषधीय कार्य करता है। स्वास्थ्य लाभ के लिए इसका सेवन करते रहना चाहिए।